तो देखिए, इससे पहले हमने sample paper two B section तक सॉल्व कर लिया था, अब इसका सी सेक्शन करेंगे पूरा, ठीक है। तो मैंने देखो बार बार पन्ना पलटना पड़ता था, मैंने पन्ने ही फाड़ दिए ताकि आपको ज़्यादा दिक्कत ना हो। तो सेक्शन सी का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या बोल रहा है। In a single throw of a pair of different dice, what is the probability of getting up a prime number on each dice, a total of nine और इलेवन। ठीक है, ये देखो single throw of pair, pair का मतलब दो को फेंका जाता है। इससे पहले मैंने आपको प्रोबेबिलिटी के लिए बता ही रखा था, जब पेयर फेंकते हैं तो सैम्पल स्पेस क्या क्या बनता है, ठीक है ना। सैम्पल स्पेस आपका जब पेयर फेंकेंगे तो क्या बनेगा, छत्तीस बंदे टोटल ऑब्जर्वेशन। मैं आपको थोड़ा हिंट देता हूँ, आपको याद आ जाएगा शायद। वन कॉमा वन बनता था, वन कॉमा टू और कहाँ तक, वन कॉमा सिक्स तक। फिर टू कॉमा वन से स्टार्ट होगा और कहाँ तक जाएगा, टू कॉमा सिक्स तक। ऐसे ही थ्री कॉमा वन से, फोर कॉमा वन से, फाइव कॉमा वन से और सिक्स कॉमा वन से चलता जाएगा, कहाँ तक, सिक्स कॉमा सिक्स तक। ये टोटल सैम्पल स्पेस है। तो हमारे पास टोटल आउटकम कितना होता था, टोटल आउटकम्स। देखिए ठंड के मारे हाथ भी नहीं चल रहा, राइटिंग कितनी कबाड़ बन रही है, है ना। सो फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि इधर बहुत ठंड हो रही है। थर्टी सिक्स आउटकम है हमारे पास, ठीक है। पहला क्वेश्चन इसमें ये बोला है कि a prime number of each dice. First problem पे आपको देखो क्या बोला है, a prime number on each dice, हर एक डाइस पर आपका एक प्राइम नंबर होना चाहिए। प्राइम नंबर जानते हो जो सिर्फ खुद के टेबल पे ही रहता है। हर एक डाइस पे अगर प्राइम नंबर की बात करें तो कितने हैं, देखो जैसे two comma two, one comma one prime number नहीं होता, टू कॉमा टू हो जाएगा, टू कॉमा थ्री हो जाएगा, फिर टू कॉमा फाइव, ये तो टू की बात हो गई, फिर थ्री कॉमा टू, ठीक है, फिर थ्री कॉमा थ्री, फिर थ्री कॉमा फाइव, और क्या हो सकता है फाइव कॉमा टू, फिर फाइव कॉमा थ्री, फिर फाइव कॉमा और फाइव कॉमा फाइव, ठीक, ये होगा। ये हमारे पास होंगे टोटल आउटकम्स। अब अब देखो ये चीज़ हो जाएगी, और भी होगा क्या, सिक्स, सिक्स तो सिक्स तो है ही नहीं, हर एक डाइस पे होना चाहिए ना, सिक्स तो कंपोजिट नंबर है। सो देखो ये चीज़ हो गई हमारे पास। अब इसको गिरो, फेवरेबल आउटकम्स कितने हो गए हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, फर्स्ट वाले की प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी की डेफिनेशन आपको पता ही है। प्रोबेबिलिटी क्या होता है, संभव परिणाम, संभव परिणाम हमारे पास नौ है फेवरेबल आउटकम, और टोटल आउटकम्स हमारे पास कितना है, छत्तीस है। तो फर्स्ट वाले का आंसर क्या होगा, नाइन अपॉन थर्टी सिक्स।
सेकेंड पार्ट में क्या बोला हमें, सेकेंड पार्ट में बोला है अ टोटल ऑफ नाइन और इलेवन, जिनको अगर ऐड करो दोनों वाले को तो नौ आए या फिर इलेवन आए, ऐसे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखोगे अ टोटल ऑफ नाइन और इलेवन, इसकी बात करनी है हमें। तो क्या हो जाएगा, देखो स्टार्ट करेंगे, थ्री कॉमा सिक्स हो सकता है, फिर फोर कॉमा फाइव हो सकता है, फाइव कॉमा फोर हो सकता है, ठीक है, ये हो जाएगा। फिर सिक्स थ्री कॉमा सिक्स किया तो, तो सिक्स कॉमा थ्री भी तो होगा जी, बिल्कुल होगा। फिर फाइव कॉमा सिक्स इलेवन हो जाएगा, क्योंकि नौ और इलेवन ही लेने हैं, या फिर सिक्स कॉमा फाइव। तो देखो कितने हैं यहाँ पर, तीन और तीन छः। तो देखो इसका अगर प्रोबेबिलिटी निकालना है हमें तो कितना होगा हमारे पास, फेवरेबल आउटकम्स कितने अच्छे हैं, टोटल आउटकम्स हैं छत्तीस, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स सिक्स thirty six, so answer is one by six, ठीक है, वन बाई सिक्स हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी eight है। इस क्वेश्चन में हमें क्या बोल रहे हैं, find mean of the following distribution is thirty one point four. Mean हमें दे रखा है thirty one point four, determine the miss missing frequency x. जो ये एक्स हमारा मिसिंग है वो हमें फाइंड करना है। सो, इस क्वेश्चन को हमें मीन के लिए बोला है और कौन सा मेथड लगाना ये नहीं बोला है। सो, मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूँ always go for a direct method, because इससे आपका कैलकुलेशन आसान हो जाता है। Always go for direct method. Okay, so देखो यहाँ पर क्या करेंगे, हमें जो क्लास इंटरवल दे रखा है वो क्या, यहाँ पर आप लिख दो सी आई, ये हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कर रहे हैं, ठीक है। I am sorry guys, थोड़ा राइटिंग के लिए आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि ठंड बहुत है और हाथ पूरा जाम हो रखा है, फिर भी मैं वीडियो कंटिन्यू कर रहा हूँ। सो देखो डायरेक्ट मेथड के लिए आपको क्लास इंटरवल आपको दे ही रखा है, ज़ीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, तो पचास से साठ तक ही हमें चाहिए वो दे रखा है, ठीक है, ये चीज़ है। और यहाँ पर आप क्या लिखते हैं, आप लिखते हैं एफ और यहाँ लिखते हैं एक्स। एफ हमें क्या दे रखा है, पाँच, एक्स दस, बारह, सात और आठ, ये दे रखे हैं। एक्स क्या होता है, इन दोनों को जोड़ो आधा कर दो, पाँच, और डिफरेंस कितना है, टेन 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 जोड़ते रहो, पंद्रह, और यहाँ पर आ जाएगा पच्चीस, फिर आ जाएगा आपका पैंतीस, फिर आ जाएगा आपका पैंतालीस, फिर आपका आ जाएगा पचपन, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना होता है आपको, एफ और एक्स की क्या करनी होती है, मल्टीप्लाई। और बचे पच्चीस, फिर यहाँ से क्या जाएगा पंद्रह एक्स, पच्चीस ढाई दो सौ पचास, फिर बारह पंजे साठ, कैरी सिक्स, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस और छः बयालीस।
सात से गुणा करो, सात पंजे पैंतीस, कैरी तीन, सात चौको अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस, और आठ पंच चालीस, कैरी फोर, आठ पंच चालीस और चार चौवालीस। ठीक है, ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब हमें क्या करना है, फॉर्मूला आपको बताइए मीन निकालने के लिए आपको सिग्मा एफ चाहिए होता है, एफ को जोड़ोगे तो आपको कितना मिलेगा टोटल, है ना, सिग्मा एफ चाहिए होता है। सो ये आपको जब जोड़ोगे तो बयालीस प्लस एक्स आ जाएगा। इन सबको नंबर्स को अलग जोड़ लेना, प्लस ये एक्स कर दिया। यहाँ पर भी आपको वही काम करना है, नंबर्स को अलग जोड़ लो। तो देखो यहाँ से कितना आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो, इकाई के स्थान पाँच, पाँच दस, कैरी वन हमारे पास, दो सात दो नौ और एक दस और चार चौदह, हासिल लगा एक, ठीक है ना। तो दो चार छः, छः तीन नौ और एक दस और चार चौदह, चौदह सौ चौदह प्लस पंद्रह एक्स, ठीक है, ये ऐड हो गया। आपको मीन के लिए पता ही है, मीन हमारे पास क्या होता है, फॉर्मूला सिग्मा एफ एक्स बट्टे सिग्मा एफ। तो सिग्मा एक्स तो क्वेश्चन में गिवन ही है, कितना गिवन दे रखा है, थर्टी वन पॉइंट फोर, ठीक है। और एफ एक्स हमारा कितना है, चौदह सौ चालीस प्लस पंद्रह एक्स, और अपॉन में हमारे पास कितना आया है, फोर्टी टू प्लस एक्स, ठीक है। बस अब इसको क्या करना है, आपको सॉल्व करना है, कैलकुलेट करना है और आपको आपका आंसर मिल जाएगा, है ना। तो क्या करेंगे, इसके आप हमें वन ले लो, तो इसकी प्रोडक्ट इसके साथ forty two into thirty one point four plus thirty one point four x ये हो जाएगा, और इधर मल्टीप्लाई करोगे तो ये चीज़ हो जाएगी। क्लियर, यहाँ तक आ गया आपके पास। अब देखो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे और ये thirty one point four x, ये पंद्रह एक्स प्लस के इधर के हो जाएगा माइनस का, तो ये मल्टीप्लाई में इधर आके सॉरी इधर प्लस का इधर आके माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अब इसको आप प्रॉपर सॉल्व करोगे तो आपको इधर मिल जाएगा सिक्सटीन पॉइंट फोर एक्स और इधर मिलेगा one thirty one point two. इसको मल्टीप्लाई करके जब माइनस करोगे तो ये आएगा, और एक्स की वैल्यू आपको जब सॉल्व करोगे one thirty one point two में ये इधर से ये हटा तो एक सौ चौंसठ अट्ठे आठ बार में पूरा कट जाएगा, सो एक्स की वैल्यू एट आ जाएगी। या फिर आप ऊपर इसे सिंप्लीफाई कर लेना, छोटा करके फिर डिवाइड करना, आपको एक्स की वैल्यू क्या मिल जाएगी आठ। और यही इस क्वेश्चन में आपको निकालना था।
ठीक है, ये भी हमारा क्वेश्चन आराम से बन गया। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आ जाओ। ये जो हमें फिगर दे रखा है, ठीक है, sector of two concentric circle of radius seven और थ्री पॉइंट फाइव, बड़े वाले का सेवन है और ये थ्री पॉइंट फाइव है। Are given, find the area of shaded region. ये जो शेडेड रीजन है ना, इसका हमें क्या फाइंड करना है, एरिया। सो बहुत ही ईजी प्रॉब्लम है, बहुत ही आसान है, आपको पता ही चल गया है, तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ एरिया ऑफ शेडेड रीजन। तो क्या होगा, डायरेक्ट मैं कर रहा हूँ ना, एरिया ऑफ बड़ा वाला आएगा ना, theta pi formula, theta into theta बटे pi R one square minus theta upon three sixty pi R two square, ठीक, यही होगा आपके पास। ओके, सो देखो क्या कॉमन है हमारे पास, थीटा बट ये दोनों का थीटा कॉमन है, थर्टी डिग्री दे रखा है, ये तो बाहर आ जाएगा, थर्टी अपॉन थ्री सिक्सटी बाहर, और पाई की वैल्यू ये भी बाहर। आर वन, आर वन हमारा बड़ा वाला आर वन कितना दे रखा है, सेवन का स्क्वायर, और are to में कितना दे रखा है, थ्री पॉइंट फाइव का स्क्वायर। बारह काटोगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा, दो छंग ग्यारह, तो ऊपर है ग्यारह, नीचे आ जाएगा सिक्स इंटू सेवन, और यहाँ से आ जाएगा कितना, देखिए सॉल्व करोगे तो आपको यहाँ पर कितना मिलेगा। एक्चुअली ये है क्या, ए का स्क्वायर माइनस बी का square, A plus B A minus B, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि ये ए का स्क्वायर माइनस बी के स्क्वायर के फॉर्मूले में है। So A plus B A minus B, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। अब देखो सब सही है ना, कैलकुलेशन ही है अब तो, ठीक है। तो सेवन पॉइंट थ्री ये कितना हो जाएगा, इलेवन पॉइंट फाइव, और सात में से थ्री पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव, सात पंजे पैंतीस पॉइंट फाइव, ठीक है, ये हो जा, और ऊपर आके इलेवन गुणा इलेवन पॉइंट फाइव गुणा पॉइंट फाइव अपॉन सिक्स। जब इन तीनों को गुणा करोगे, जो आएगा उसको छः से डिवाइड करोगे तो जो आपका आंसर आएगा वो मैं लिख देता हूँ nine point six two centimetre square, क्योंकि ये कैलकुलेशन पहले ही हमने कर रखा है, ठीक है, आराम से हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके ऑप्शन में भी देखो प्रॉब्लम दे रखा है, क्या बोल रहा है question, a solid sphere of radius three centimetre is melted and recast into small spherical balls, और उसको फिर से स्मॉल स्फेरिकल बॉल्स में बनाया जाता है, each of diameter zero point six centimetre, find the number of balls. अच्छा, मैं आपको इस क्वेश्चन को फिगर से समझाता हूँ।
क्वेश्चन हमें ये बोल रहा है कि हमारे पास एक सॉलिड स्फीयर था, स्फीयर समझते हैं ना, गोला, बड़ा वाला एक गोला था, जिसकी जो रेडियस दे रखी थी वो हमें थ्री सेंटीमीटर दे रखी थी। उसको पिघलाकर उसको पिघलाकर एन छोटे छोटे कांच के गोले बनाए गए, ठीक है, जिसकी जो डायमीटर हमें दे रखा है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक, यानी कि जो डी दे रखा है वो दे रखा है ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, तो रेडियस क्या होगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स का आधा, यानी कि ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। सो कितने छोटे गोले बनाए जा सकते हैं इसको पिघलाकर, वो हमें निकालना है। तो देखो मैंने बोला कि एन गोले बनाए सकते हैं, तो आपको ऐसे लिखना है, let n be the required number. N C E R T देखो मैंने पूरी कराई रखी थी, अगर आपने मेरे N C E R T videos follow किए हैं तो आपको ये सब पूरा पहले से ही पता होगा, ये सारा कॉन्सेप्ट। सो यहाँ पर क्या होगा, हियर जो वॉल्यूम होगा, volume of big sphere, normal language में ही लिख रहा हूँ मैं, इक्वल टू क्या होगा, n into volume of small sphere, क्योंकि जितने भी होंगे इसी से ये बनाए जा रहे हैं, एन नंबर ऑफ जितने भी होंगे ये गोले उनको मिलाकर इसके वॉल्यूम क्या होगा, क्योंकि इसी से ये बनाया जा रहा है, है कि नहीं। तो ये मल्टीप्लाई में इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड में, ये मल्टीप्लाई में इधर आके क्या हो जाएगा, डिवाइड में, इधर एन आ गया। अब वॉल्यूम बड़े स्फीयर का फॉर्मूला क्या था, four by three pi r one cube, ऐसे लिख देते हैं। छोटे वाले का क्या लें, four by three pi r one cube, ये एन फोर बाई थ्री दोनों में कॉमन है, कैंसिल। Are one क्या है, देखो आर वन बड़े वाले की कितनी थी, थ्री, तीन बार है, और are to कितना था हमारे पास, point three point three point three, ये था। अब देखो नीचे लाइन से लिखते हैं, नहीं तो आपको दिक्कत हो जाएगी। ये पॉइंट थ्री है ना, तो यहाँ से पॉइंट हटेगा कितना प्लस है, एक ज़ीरो बढ़ा, यहाँ से पॉइंट हटा एक ज़ीरो यहाँ बढ़ेगा, यहाँ से पॉइंट हटा यहाँ से एक ज़ीरो बढ़ा, थ्री टेन सा थ्री टेन सा थ्री टेन सा, तो ten into ten into ten कितना जाएगा, वन थाउजेंड। तो कितने गोले बनाए जा सकते हैं हमारे, वन थाउजेंड बनाए जा सकते हैं, ठीक है। बहुत ही ईजी था, आराम से हो गया। ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आ जाते हैं।
नेक्स्ट प्रॉब्लम हमारा क्या क्या है, ट्रिग्नोमेट्री का प्रॉब्लम है। कह रहे हैं शो that this, तीन नंबर में आ रखा है, ठीक। तो चलिए कहते हैं हमें शो करना है cosec square theta minus के tan square ninety minus theta equal होता है sine square theta minus sine square ninety minus के थीटा। तो सबसे पहले दो फॉर्मूले आपको मन में याद आ रहे होंगे। साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, और टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा। दोनों तरफ अप्लाई कर दो। टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, जो कि स्क्वायर है तो इधर क्या हो जाएगा, स्क्वायर थीटा। सेम चीज़ यहाँ पर भी साइन स्क्वायर, और यहाँ साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, स्क्वायर होता है स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो ये आइडेंटिटी आ गई है, sine square plus cos theta की वैल्यू वन होती है और इसकी वैल्यू भी वन होती है, तो आगे दोनों तरफ equal, R H S equal to L H S. यही प्रूफ करना था आपको। इतना सा सिंपल क्वेश्चन आपको थ्री मार्क्स में दे रखा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे आ जाओ। कह रहे हैं two tangents T P and T Q are draw in a circle with centre O from the external point T, prove that P T O is equals to two O P Q. Okay, ये भी इजी प्रॉब्लम है। थर्टी वन नंबर पे आ जाते हैं। तो देखो हमें क्या दे रखा है, एक हमारे पास सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, एक एक्सटर्नल पॉइंट हमारे पास टी है जिससे टेंजेंट खींचे गए हैं। हम्म इस पॉइंट का नाम हमारे पास P है, इसका Q है। सेंटर से मीट कराओगे तो ये हो गया, ठीक। ओके, वैसे तो यहाँ पर नाइन्टी बनता है, लेकिन अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, हमें क्या प्रूफ करना है, हमें शो करना है, टू प्रूफ, हमें प्रूफ करना है angle P T O equal to two O P Q. O P T O कहाँ से आएगा, तो पी टी ओ नहीं, पी टी ओ यहाँ से, ये हमारा पी टी ओ, और क्या होगा ओ पी क्यू, ये बोला है, तो ओ पी क्यू इधर आ रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा दो चीज़ें, ठीक है। यहाँ से ये ड्रॉ किया और इससे इसको ये ड्रॉ किया। जो भी आपने काम किया आपको लिखना है यहाँ पर।
ठीक है। अब देखो मैं इस एंगल को क्या बोलता हूँ, थीटा बोलता हूँ। इस एंगल को मैं क्या बोल देता हूँ, थीटा बोल देता हूँ। और ये जो जो काम कर रहे हो लिखना पहले आप। ड्रॉ क्या किया हमने, टी ओ, ये ओ है, ठीक है, T O and P Q, ठीक है। उसके बाद लेट ये O P Q, O P Q angle किसको लेट किया हमने, थीटा लेट किया, ठीक है। ये क्यू नीचे की तरफ है, थीटा ऊपर की तरफ बनाता हूँ मैं, ये चीज़ हो गई। अगर आपसे बोले बताओ भाई T P T P Q angle क्या होगा, ये जो टी पी क्यू एंगल है वो क्या होगा, तो आप कैसे बताओगे? देखो क्योंकि आपको पता है ना कि टी पी क्यू एंगल अगर आपको बताना, मतलब ये वाला एंगल कितना होगा, क्योंकि देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक तो देखो नाइन्टी एंगल है, ten point one point ten point one theorem के अकॉर्डिंग यहाँ से लेकर यहाँ तक। अगर ये थीटा है तो ये वाला एंगल क्या होगा, नाइन्टी माइनस थीटा होगा ना। और ये किससे बोला मैंने, by ten point one theorem and also by ten point two theorem. Ten point two theorem क्या होगा, ये जो दोनों एक्सटर्नल है वो आपस में इक्वल है, जो टी पी किसके इक्वल है, टी क्यू के इक्वल है। और देखो और हमारे पास टी क्यू जो पी एंगल है, अगर यहाँ पर नाइन्टी माइनस थीटा है, यहाँ थीटा है तो इधर भी थीटा होगा, और ये भी हमारा क्या है, नाइन्टी माइनस थीटा एंगल, ठीक। अब देखो अगर देखी जाए यहाँ पर, यहाँ पर अगर देखा जाए त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, जो हमारा त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। और ट्रायंगल कौन सा है हमारे पास, ट्रायंगल कौन सा है हमारे पास, ये वाला, ये वाला, एक दो तीन, है ना, ये ट्रायंगल है। सो अगर इनके देखा जाए तो इनका एंगल का सम क्या होना चाहिए, वन एट्टी होना चाहिए। तो आप क्या लिखेंगे, by angle sum property, triangle लिख देना टी पी क्यू, ठीक है। ये एंगल आपको जो चाहिए क्वेश्चन पे जो प्रूफ करना है, इसे हम क्या बोलेंगे, पी टी क्यू। और ये एंगल अपन के पास क्या है, नाइन्टी माइनस थीटा, फिर ये एंगल क्या है, नाइन्टी माइनस के थीटा इक्वल टू क्या होगा, वन एट्टी।
यही होगा हमारे पास। देखो नाइन्टी माइनस थीटा, तो यहाँ पर पी टी क्यू, सो देखो ninety ninety one eighty, one eighty से वन एट्टी कैंसिल, माइनस के two theta equal to zero. So P T Q equal to क्या हो जाएगा टू थीटा। और थीटा को आपने क्या लेट किया था, आप ज़रा सोचो, थीटा को आपने क्या लेट किया था, यहाँ देखो ये वाला एंगल है ना, ये वाला एंगल कौन सा है आपका, O P Q, O P Q, यही तो आपको प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड, आराम से, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। अब आगे आते हैं, अब इसमें ऑप्शन में और एक प्रॉब्लम दे रखा है, the perpendicular A D on the base B C of triangle triangle A B C intersect B C at D so that D B equals to three C D, prove that two A B square equal to this. ठीक है, ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉब्लम है, ट्रायंगल का एक इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम है, ठीक है, शानदार क्वेश्चन है। चलो इसको करते हैं। सबसे पहले बोला आपके पास एक ट्रायंगल है, ये हमारा ए है, ये हमारा बी है, ये हमारा सी है, इससे परपेंडिकुलर डाला गया है किस पर, बी सी पर, ठीक है। और ये वाला पॉइंट क्या बोला है क्वेश्चन ने, डी बोला है, ये मैं नहीं बोल रहा, ये क्वेश्चन बोल रहा है, perpendicular A D on B C, ठीक है, such that D B equals to three C D, ठीक है, डी बी इक्वल टू क्या बोला है, थ्री सी डी बोला है, ये जो डी बी है थ्री सी डी बोला है, मतलब अगर ये एक्स है तो इसका ये तिगुना है, ये कितना होगा, थ्री एक्स होगा, समझे। अब देखो यहाँ पर परपेंडिकुलर है तो देखो पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर सकता हूँ मैं, यहाँ पर कर सकता हूँ, कर सकता हूँ बिल्कुल। अब देखो सिंस यहाँ पर इस triangle, in triangle A B D, अगर मैं ए बी डी ले लेता हूँ तो देखो हाइपोटेनस का स्क्वायर किसके इक्वल होगा, A D square plus B D square होगा, हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, ये मैंने ले लिया। और इधर भी तो ये प्रॉपर्टी लग जाएगी ना, इन ट्रायंगल क्या नाम है इसका, ए डी सी, तो यहाँ से देखो हाइपोटेनस क्या है, A C square equal to A D square plus D C square, ये चीज़ हो गई। अब जो आपको प्रूफ करना है उस पर आ जाओ। आपको प्रूफ में ए बी चाहिए, ए सी चाहिए, बी सी चाहिए, but we don't need A D. आपको ए बी चाहिए, ए सी चाहिए, बट ए डी नहीं चाहिए। सो ए डी कैसे मिलेगा, देखो यहाँ से आपको A B square minus B D square किसके इक्वल हो जाएगा, ए डी स्क्वायर। तो इसे आप इक्वेशन नंबर वन बोलो और A C square minus D C square इसे इक्वेशन नंबर टू बोलो, और इक्वेशन नंबर वन और टू की क्या कर दो comparison. From one first and second we get, आपको क्या मिल जाएगा, इन दोनों की क्या कर दोगे आप कंपैरिजन, इसकी और इसकी। So A B square minus B D square equal to A C square minus के डी सी स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तक आ गया हमारे पास। अब क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा था, देखो क्वेश्चन में हमें दे रखा था गिवन क्या दे रखा था, मैं ऐसे लिख देता हूँ। गिवन हमें ये दे रखा है D B equal to three C D, क्योंकि मुझे जो प्रूफ करना है उसमें मेरे को सी डी चाहिए, ए बी चाहिए, ए सी चाहिए और बी सी चाहिए, है ना। तो ये चीज़ है, तो मैं बी डी की जगह पर थ्री सी डी रख सकता हूँ, रख सकता हूँ कि नहीं, बी डी की जगह पर देखो क्या कर रहा हूँ मैं, बी डी की जगह पर थ्री सी डी रख रहा हूँ। ओके, यहाँ से देखिए, तो मैं क्या कर रहा हूँ, A B square B D की जगह मैं थ्री सी डी रखूँगा, लेकिन थोड़ा अभी क्या करते हैं एक तरफ ले लेते हैं चीज़ों को ताकि थोड़ा आसानी हो जाए। ये माइनस के अंदर अगर प्लस का हो जाएगा और ये डी सी स्क्वायर। अब मैं वैल्यूज पुटअप कर रहा हूँ। देखो मेरे को आंसर में तो A B square A C square normal चाहिए, मेरे को बी डी नहीं चाहिए प्रूफ में, ना ही डी सी चाहिए। तो बी डी की जगह पे मैं क्या रख सकता हूँ, बी डी की जगह पे मैं रख सकता हूँ थ्री सी डी यहाँ से। सो मैं यहाँ पर रख दूँगा थ्री सी डी का होल स्क्वायर, और ये क्या है, डी सी और सी डी का मतलब एक ही होता है स्क्वायर। थ्री सी डी का मतलब नाइन सी डी स्क्वायर, और इधर क्या है सी डी स्क्वायर, यानी कि ये आ गया nine C D square C D square कटेगा तो एट सी डी स्क्वायर। ठीक है, हमारे पास क्या आ गया यहाँ से एट सी डी स्क्वायर आ गया। अब क्वेश्चन में आ जाओ, प्रूफ क्या करना है हमें, two A B square plus two A C square equals to B C square, B C square. तो देखो बी सी स्क्वायर चाहिए हमें, बी सी बी सी कहाँ मिलेगा मुझे, यहाँ से मिलेगा। और सी डी, सी डी ये आया हमारे पास एट सी डी का स्क्वायर आया है, और मुझे चाहिए बी सी का स्क्वायर, है ना। तो इसको कैसे किया जाए, अब इसके लिए बड़ी दुविधा है मेरे को। देखो डी सी लाना है आप प्रूफ में, प्रूफ में आपको क्या चाहिए, एक तो चाहिए ए बी स्क्वायर, ठीक है, एक चाहिए ए सी स्क्वायर, एक चाहिए बी सी स्क्वायर, ठीक। ये आपको कैसे मिल पाएगा, ये बड़ी दुविधा है। ए बी स्क्वायर हमारे पास आ चुका है, ए सी स्क्वायर हमारे पास आ चुका है, बस किसी तरीके से हमें बी सी स्क्वायर मिल जाए, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, बी सी स्क्वायर चाहिए। अब बी सी स्क्वायर जैसे मिल पाएगा हमें, देखो ये जो सी डी है, इधर x है और इधर थ्री एक्स है, यानी कि जो सी डी है वो बी सी का कौन सा पार्ट है, ये फोर्थ पार्ट है, क्योंकि three x plus x four x हुआ ना, तो ये जो सी डी है वो बी सी का कौन सा पार्ट है, फोर्थ पार्ट है। सिंस जो सी डी है वो बी सी का कौन सा पार्ट है, फोर्थ पार्ट है। So we can put it here, C D की जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, बी सी बाई फोर का स्क्वायर। तो यहाँ से तो बी सी स्क्वायर हो जाएगा और इधर से हो जाएगा सोलह, आठ दूनी सोलह। अब ए बी स्क्वायर आ गया है माइनस के ए सी स्क्वायर आ गया है, ठीक। अब माइनस के इधर जाके वो क्या हो जाएगा, प्लस का, ये हो गया। लेकिन आपको ए बी स्क्वायर के साथ टू चाहिए था, अब मैं क्या करूँगा, टू से मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों तरफ, टू से टू कट जाएगा और यहाँ से क्या आ जाएगा, two A B square equal to two A C square B C square. यही तो आपको प्रूफ करना था, ठीक है, हैंस प्रूफ्ड। देखो यही प्रूफ करना था आपको, इजीली हो गया, ठीक है। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन था, दिमाग थोड़ा लगाना पड़ा लेकिन अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट प्रॉब्लम आ जाते हैं, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे हैं the coordinate of vertices triangle A B C are this this and this, draw the figure and prove that triangle A B C is a scalene triangle, find its area also. Draw का मतलब है आपको ये जो पॉइंट्स हैं वो आपको ग्राफ पेपर में ड्रॉ करना है। मेरे पास तो ग्राफ पेपर नहीं है, I sure आपको ड्रॉ करना ज़रूर आता होगा, अगर नहीं आता तो मैं इसकी जो फिगर है ना वो आपको स्क्रीन पर दिखा दूंगा, don't worry, ठीक है, जो फिगर बनेगी। एंड इस इसमें क्या बोला है, स्केलन ट्रायंगल है, मतलब इनकी जो डिफरेंट डिस्टेंस आएगी ए बी बी सी और सी ए, तीनों के डिफरेंट डिफरेंट आएगी, ये शो करना है, मतलब निकालना है आपको A B B C C A, तीनों अलग अलग आएंगी, और फिर इसका ट्रायंगल फॉर्मूला लगाकर इसका एरिया भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो ट्रायंगल आप मैं बना देता हूँ, जो नॉर्मल फिगर मैं रूप में दिखा रहा हूँ, ये ट्रायंगल आपका सपोज करो ए बी सी है, ठीक है, ये चीज़ है। अब ये आपके पास क्या है, हमारे पास क्वेश्चन में ए दे रखा है अपन को one comma minus one, B दे रखा है हमें कितना माइनस फोर कॉमा सिक्स, और सी दे रखा है हमें minus three comma minus five. तो ये हमारा x one y one, x two y two, x three y three. Triangle जब फॉर्मूला लिखाएंगे तब वो उसकी बात है। अब सबसे पहले तो बताना है कि ये स्केलन ट्रायंगल है, तो ए बी निकालना है हमें। फॉर्मूला आपको पता ही है, x one minus x two का square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। अब y two minus y one भी कर सकते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक्स वन कितना है वन, एक्स टू कितना है माइनस फोर, तो प्लस का हो जाएगा स्क्वायर, वाई वन है माइनस वन, वाई टू है ये, तो ये चार और पाँच, पाँच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और माइनस सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन। ठीक है, जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, रूट के अंदर सेवेंटी फोर पहला। फिर निकालेंगे हम बी सी, तो देखो minus four x one minus x two का square plus y one minus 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 plus हो जाएगा वाई टू का स्क्वायर। तो माइनस चार में से तीन गया एक, एक का स्क्वायर एक, माइनस एक बचेगा एक, तो ये कितना आ गया रूट टू। ठीक, सही किया गलत किया? एक मिनट, ये माइनस का था सिक्स, नहीं प्लस का था, गलत हो गया सॉरी। ठीक है, ये सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन का क्या होता है एक सौ ग्यारह ग्राम एक सौ इक्कीस ना, तो ये एक सौ इक्कीस हो जाएगा, एक सौ इक्कीस और एक एक सौ बाईस, ये आ गया सेकंड वाला। अब हमें क्या निकालना, सी ए, सी और A, x one minus x two plus y one minus के वाई टू का स्क्वायर, तो ये सोलह प्लस सोलह यानी कि रूट के बत्तीस। सो देखो ये तीनों डिफरेंट डिस्टेंस आए हैं। Since A B not equal to B C not equal to C A, hence it is scalene triangle. ठीक है, अब नेक्स्ट पार्ट में आपसे क्या बोला था कि इसका एरिया निकालो। Now area, area के लिए फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई टू अंदर। ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है one by two x one, फिर आपका क्या आ जाता है एक्स वन के बाद y two minus y three plus x two, y three के बाद क्या आएगा y one minus y two, और वाई टू के बाद y three minus y one. ये फॉर्मूला होता है। सारे वैल्यूज हम पुटअप कर देंगे, चिन्हों का ध्यान रखते हुए, थोड़ी सी गलती और पूरा सवाल गलत, ये हमें ध्यान रखना है। आराम आराम से वैल्यूज पुटअप करना है आपको। ठीक है, कैलकुलेशन करते हैं। छः पाँच ग्यारह, चार चार चौको सोलह, सात सात तीन इक्कीस। ठीक है, सो सॉल्व करोगे इक्कीस और एक सात आठ, ठीक है, और दो दो चार काटोगे तो ट्वेंटी फोर स्क्वायर यूनिट, जो भी स्क्वायर यूनिट होगी उसका स्क्वायर लग जाएगा। तो ये क्वेश्चन हमें दे रखा था, बड़ा ही सिंपल था, आराम से हो गया।
नेक्स्ट प्रॉब्लम पे आ जाते हैं थर्टी थ्री नंबर पर। कह रहे हैं find the sum of first seventeen term of A P whose fourth and ninth term are this and this. Seventeen term निकालना है, sum of first seventeen term, fourth term. तो आपको प्रॉपर लैंग्वेज में क्या लिखना है, let first term of A P is A and common difference is D। ठीक है, गिवन क्या दे रखा है क्वेश्चन में, गिवन हमें दे रखा है fourth term A fourth minus fifteen दे रखा है and nine term A nine हमें दे रखा है माइनस के थर्टी। ए फोर का मतलब होता है ए प्लस थ्री डी, एक कम कर देते हैं बस, इक्वेशन नंबर वन। और ए नाइन का मतलब होता है ए प्लस एट डी, क्योंकि जब तक हमें ए और डी पता नहीं चलेगा तो हम सम कैसे निकाल पाएंगे, है ना। Solve first and second, first और सेकंड को सॉल्व कर लो तो a plus three d equal to minus के fifteen, a plus eight d equal to minus के थर्टी। घटाने चिन्ह बदलते हैं, ए से ए कट, आठ डी में से तीन डी गया तो माइनस के पाँच डी, और तीस में से पंद्रह गया तो पंद्रह, पाँच छंग तीस, डी की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस के सिक्स। कोई दिक्कत नहीं है। ओह पाँच दिया पंद्रह क्या। फिर हमारे पास देखो ए प्लस थ्री डी कितना था, माइनस के फिफ्टीन था, ए डी की वैल्यू रख दी, ये माइनस का ना ना आएगा उधर आके क्या हो जाएगा प्लस के नौ, ठीक है, तो कितना आ जाएगा माइनस के सिक्स। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास माइनस के सिक्स, और डी की वैल्यू माइनस के थ्री है। हमें सम निकालना है, एस एन कितने पदों का योगफल निकालना है हमें, find the sum of first seventeen, S seventeen हमें निकालना है। फॉर्मूला क्या होता है, n by two two a, values put up करो, एन की जगह पर सेवनटीन बाई टू, ए हमारा माइनस सिक्स आया था, सेवनटीन माइनस वन, और डी हमारा कितना आया था माइनस के थ्री। तो यहाँ से सोलह आएगा, सोलह दिया अड़तालीस, ठीक है। अब सॉल्व करो, यहाँ से आ जाएगा सेवनटीन टू इंटू माइनस के फिफ्टी, तो सत्रह गुणा माइनस के पच्चीस, सो आंसर आ जाएगा जब गुणा करोगे तो पाँच सौ दस, ठीक है। ये आपका रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा, बहुत ही सिंपल था।
तो ये क्वेश्चन भी हमारा आराम से बन गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का ऑप्शनल में दे रखा है। सो इसको तो बस सिंप्लीफाई करना है और सॉल्व करना है। एक्स की वैल्यू पुटअप निकालने के लिए बोला है, find the value of x. और वाला प्रॉब्लम है, हमें क्या दे रखा है, x plus one, L C M ले लेंगे हम यहाँ से, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, बस कैलकुलेशन है, बाकी तो क्वेश्चन आसान ही है। इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ ये हो जाएगा, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसके और इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, ठीक है। ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब हमें क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है अंदर, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ फटाफट कैलकुलेशन, ठीक। ये चीज़ आ गई हमारे पास। अब ऊपर से जब सॉल्व करेंगे इस तरफ को तो देखो क्या मिलेगा हमें, x square x square two x square three x three x cancel, two two four, ठीक है। सो ऊपर से हमें क्या मिल जाएगा, सॉल्व करना है बस अब तो, मतलब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया हमने, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन करके सॉल्व जब आप करोगे इसको सिंप्लीफाई करने के बाद तो आपको ये मिलेगा। अब चीज़ों को एक तरफ ले आओ, ये इलेवन है, ठीक है। सो आपको ये मिल जाएगा सॉल्यूशन करने के बाद, थोड़ा सा सॉल्व करोगे तो आपको ये मिलेगा। अब इसका फैक्टर बनाना है, मल्टीप्लाई करने पे इतना है, घटाने पे उन्नीस आए, तो इसका जब फैक्टर कर दोगे तो आपको ये मिल जाएगा। और x की वैल्यू एक मिल जाएगी यहाँ से सिक्स अपॉन फाइव और एक मिल जाएगी यहाँ से माइनस के फाइव। सो ये आपके रिक्वायर्ड आंसर होंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये, तो आप आराम से कर सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका जो गारंटेड क्वेश्चन है, कह रहे हैं find H C F of by Euclid division algorithm. So हमें एक नंबर नहीं दिया है, हमें कितने नंबर दे रखे हैं, एक दो तीन नंबर दे रखे हैं। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे क्वेश्चन हमने पहले भी फाइंड कर रखे हैं। ठीक है, तरीका क्या है कि देखो पहले निकालना होता है हमको एच सी एफ दो का, फिर जो दो का आएगा फिर उसका और उसका निकाल दो। लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है, किस मेथड से निकालना है, यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम से निकालना है। तो सबसे बड़े दो नंबर कौन कौन से हैं, ये दो नंबर है ना, इन दोनों की करेंगे सबसे पहले। तो सबसे बड़ा नंबर होता है इस तरफ आता है, छोटा नंबर इस तरफ। अब डिवाइड करोगे दो सौ बावन से तीन सौ चौबीस में तो एक ही बार जाएगा, ठीक है, और घटाओगे तो आपको कितना मिलेगा, बहत्तर। सो एक बार गया एक, और यहाँ पर क्या जाएगा बहत्तर। अब दो सौ बावन इस तरफ आ जाएगा, बहत्तर से देना है तो बहत्तर यहाँ तीन बार जाएगा, ठीक है, तीन बार जाएगा, तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, और जब आप घटाओगे तो आपको बचेगा थर्टी सिक्स। अब यहाँ पर आपका सेवेंटी टू आ जाएगा, इधर थर्टी सिक्स, छत्तीस दूनी बहत्तर पूरा पूरा चला गया, रिमाइंडर ज़ीरो, सो इसके ऊपर क्या आ गया थर्टी सिक्स। तो इन दोनों नंबरों का जो एच सी एफ आया वो कितना आया, थर्टी सिक्स आया, ठीक, थर्टी सिक्स आया। नाउ जो नंबर हमारा बचा था वो नंबर तीसरा कौन सा बचा था, वन एट्टी। तो जो वन एट्टी को हम लिख सकते हैं ना, जो आया है थर्टी सिक्स उसके मल्टीपल्स के रूप में लिखना है, तो वन छत्तीस गुणा पाँच प्लस ज़ीरो लिख सकते हैं। तो ये थर्टी सिक्स इधर भी आ गया। सो इन दोनों का जो एच सी एफ है कॉमन मल्टीपल दिख रहा है ना आपको, सो एच सी एफ क्या आ जाएगा, एच सी एफ तीनों का आ जाएगा थर्टी सिक्स। ये होता है इसको करने का सिंपल तरीका। पहले दो बड़े नंबर का निकालो और तीसरे नंबर को जो मल्टीपल आता है ना दोनों को उसी के रूप में तोड़ दो, मिल ही जाता है आखिरकार ऐसे रूप में। तो वही आपका क्या जाएगा, एच सी एफ। स्टैंडर्ड वालों में भी ऐसे क्वेश्चंस हैं तो वहाँ पर भी हमने करा रखा है, ठीक है। तो ये section C, okay, thirty four question भी हो गया, ठीक। अब जो नए प्रॉब्लम है सेक्शन डी वो हम नेक्स्ट वीडियो से करेंगे। सेक्शन डी ये देख रहे हैं आप प्रॉब्लम, ये सारे प्रॉब्लम सेक्शन डी में हैं और ये नेक्स्ट वीडियो हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो वीडियो है ना वो बेसिक और स्टैंडर्ड दोनों के हेल्पफुल है। ये नहीं किसी बेसिक वाले देखो, ये नहीं किसी स्टैंडर्ड वाले देखो, दोनों के लिए हेल्पफुल है।